इकतीस अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी ये भारत का इतिहास बदल देने वाली एक तारीख है। इसी दिन भारत की प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी की निर्मम हत्या कर दी गई थी। लेकिन तीन दशक गुजर जाने के बाद भी इंदिरा गांधी की हत्या का असली सच कभी देश के सामने नहीं आया है। यह तो सबको पता है कि उनकी हत्या Operation Blue Star के विरोध में की गई थी और सभी लोग ये बात भी जानते हैं कि उनके बॉडीगार्ड बेअंत सिंह और सतवंत सिंह ने उन्हें गोली मारी थी। लेकिन ये इतनी सी कहानी नहीं है। इस कहानी के कई किरदार हैं और हर किरदार से जुड़े हैं कई राज। आज खरी बात में मैं आपको तथ्यों, तर्कों और सबूतों के साथ बताऊंगा इंदिरा गांधी हत्याकांड का पूरा सच। आज आपको पता चलेगा कि इंदिरा गांधी हत्याकांड की जांच के लिए बने ठक्कर कमीशन की रिपोर्ट क्यों दबा दी गई। आज आप जानेंगे कि इंदिरा गांधी मर्डर केस की जांच करने वाली एसआईटी की रिपोर्ट को क्यों छुपाने की कोशिश हुई। आज ये राज भी खुलेगा कि आखिर तत्कालीन प्रधानमंत्री Rajiv Gandhi ने अपनी मां इंदिरा गांधी की हत्या का पूरा सच कभी देश को क्यों नहीं बताया। आज आपको पता चलेगा कि वो कौन सी विदेशी शक्ति थी जिसने इंदिरा गांधी की जान ली। आज मैं आपके सामने अमेरिकी संसद की वो रिपोर्ट भी पेश करूंगा जिस हत्याकांड के कई राज खोल सकती है। आज मैं आपको बताऊंगा इंदिरा गांधी के उस बेहद करीबी का नाम जिसकी तरफ शक की सुई घूमी थी। साथ ही आज मैं आपको बताऊंगा Rahul Gandhi का वो दर्द जो उनकी दादी की हत्या से जुड़ा हुआ है। चौदह साल के Rahul Gandhi अगर उस समय एक राज सबको बता देते तो शायद इंदिरा गांधी की जान बच सकती थी। तो बिना देर किए खोलते हैं इंदिरा गांधी हत्याकांड की वो फाइल जिसे हमेशा इस देश से छुपाया गया। अपनी हत्या से एक दिन पहले इंदिरा गांधी उड़ीसा में थी, जहां उन्होंने अपने अंतिम और ऐतिहासिक भाषण में कहा था कि जब मेरी जान जाएगी तो मेरे खून का एक-एक कतरा भारत का निर्माण करेगा। लेकिन कोई नहीं जानता था कि इंदिरा गांधी ने जो कहा है वो अगले कुछ ही घंटों में सच साबित हो जाएगा। इंदिरा गांधी उसी शाम उड़ीसा से दिल्ली पहुंच चुकी थीं। इकतीस अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी की सुबह साढ़े आठ बजे मशहूर ब्रिटिश एक्टर पीटर उस्तिनोव के साथ उनका इंटरव्यू था। यह इंटरव्यू उनके घर एक सफदरजंग रोड पर ही होना था। इंदिरा गांधी पूरी तरह से तैयार होकर अपने घर से बाहर निकली। उस वक्त उनके private secretary R K Dhawan, constable Narayan Singh और उनके निजी सहायक नाथूराम उनके साथ थे।
इंदिरा गांधी के रास्ते में दिल्ली पुलिस का सब इंस्पेक्टर बेअंत सिंह खड़ा हुआ था, जो कई सालों से इंदिरा गांधी की सुरक्षा में तैनात था। बेअंत सिंह ने पहले तो इंदिरा गांधी का अभिवादन किया और अपनी सर्विस रिवॉल्वर निकालकर एक के बाद एक पाँच गोलियाँ दाग दी। बेअंत जब फायरिंग कर ही रहा था तब ठीक उसी समय सतवंत सिंह नाम का दूसरा बॉडीगार्ड आया और उसने अपनी स्टेन गन का मुँह इंदिरा गांधी पर खोल दिया। इंदिरा गांधी को पूरी तीस गोलियाँ मारी गई थीं। गोलियों की आवाज सुनकर प्रधानमंत्री निवास में तैनात आईटीबीपी के जवान जब मौके पर पहुँचे तब तक बेअंत और सतवंत ने अपने हथियार जमीन पर रख दिए थे। उधर खून से लथपथ इंदिरा गांधी की साँसें तब भी चल रही थीं। उन्हें तत्काल अस्पताल ले जाने की जरूरत थी। लेकिन हैरानी की बात है कि प्रधानमंत्री आवास में तैनात एंबुलेंस का ड्राइवर चाय पीने के लिए गया हुआ था। लिहाजा इंदिरा गांधी को एक सफेद एम्बेसडर कार में एम्स ले जाया गया। उनके साथ उनकी बहू Sonia Gandhi, आर के धवन और Congress नेता माखनलाल फोतेदार भी थे। उधर प्रधानमंत्री आवास में एक बार फिर गोलियों की आवाज गूंजने लगी। इस बार गोलियाँ चलाने वाले थे आईटीबीपी के जवान और गोलियाँ खाने वाले थे इंदिरा गांधी के हत्यारे बेअंत सिंह और सतवंत सिंह। दरअसल इन दोनों ने जब आत्मसमर्पण कर दिया तो इन्हें प्रधानमंत्री आवास के अंदर ही बने आईटीबीपी के एक छोटे से गार्ड रूम में रखा गया था। आईटीबीपी के जवानों का कहना था कि जब बेअंत सिंह ने कमरे के अंदर हथियार छीनने की कोशिश की तो उन्हें मजबूरी में गोलियाँ चलानी पड़ी। इस गोलीबारी में बेअंत सिंह तत्काल मारा गया, वहीं सतवंत सिंह को पूरी बारह गोलियाँ लगीं, फिर भी वो बच गया। बुरी तरह से घायल सतवंत सिंह से जब पूछताछ की गई तो उसने अस्पताल में बेहद चौंकाने वाला बयान दिया। उसने कहा कि सिक्योरिटी स्टाफ हमें आईटीबीपी के गार्ड रूम में ले गया, जहाँ हमें कुर्सियों पर बैठा दिया गया। आईटीबीपी के जवानों ने हम पर अपनी स्टेन गन तानकर पोजीशन ले रखी थी। कुछ देर बाद उन्होंने हम पर गोलियों की बौछार शुरू कर दी। सतवंत सिंह ने जो बयान दिया था वो कई सवाल खड़े करता है। सबसे बड़ा सवाल तो यह है कि बेअंत सिंह और सतवंत सिंह निहत्थे थे। अगर ऐसे में बेअंत सिंह ने हथियार छीनने की भी कोशिश की थी तो उसे आसानी से आईटीबीपी के जवान काबू में कर सकते थे, क्योंकि उस समय काफी संख्या में आईटीबीपी के जवान मौजूद थे। ऐसे में सवाल उठता है कि क्या बेअंत सिंह और सतवंत सिंह को इसलिए गोली मारी गई क्योंकि वो कई राज और कई नाम उगल सकते थे। यहां ध्यान देने वाली बात यह है कि बेअंत सिंह ने इस हत्याकांड को लीड किया था। इक्कीस साल की कच्ची उम्र का सतवंत सिंह दरअसल बेअंत सिंह का सिर्फ एक मोहरा भर था और उसी के भड़काने पर वो षड्यंत्र में शामिल हुआ था। लिहाजा इस हत्याकांड के बारे में बेअंत सिंह को सतवंत सिंह से कहीं अधिक जानकारी थी, लेकिन आईटीबीपी की भूल की वजह से बेअंत सिंह की जान चली गई और कई राज उसकी मौत के साथ ही दफन हो गए। उधर घायल हो जाने के बाद सतवंत सिंह को कड़ी सुरक्षा के बीच दिल्ली के राम मनोहर लोहिया अस्पताल में भर्ती करवाया गया। उस दौर में 6 नवंबर उन्नीस सौ चौरासी को ब्रिटिश अखबार संडे टाइम्स ने सतवंत सिंह को लेकर एक सनसनीखेज खबर छापी। इस खबर में लिखा था, 1 नवंबर की रात 1:30 बजे जब सतवंत सिंह बेहोशी की अवस्था में राम मनोहर लोहिया अस्पताल में भर्ती था तो वहां दिल्ली पुलिस की वर्दी में 3 Sikh आए। उनका कहना था कि वो सतवंत सिंह से पूछताछ करना चाहते हैं। जब सतवंत सिंह की सुरक्षा में तैनात अधिकारी ने उन्हें अंदर जाने की इजाजत नहीं दी तो उन तीनों ने वहां जमकर बहस की। इसके बाद तीनों आराम से वहां से चले गए। किसी ने भी उन लोगों से पूछताछ नहीं की। सवाल उठता है कि क्या पीएम आवास में जिंदा बच जाने के बाद सतवंत सिंह को अस्पताल में भी मारने का प्लान बनाया गया था या फिर ये लोग उसे छुड़ाने के लिए वहां पहुंचे थे। उधर बाद में जब सतवंत सिंह से पूछताछ की गई तो उसने जो खुलासा किया उसने देश के पूरे सुरक्षा तंत्र को हिलाकर रख दिया। उसने इस साजिश में एक ऐसे शख्स का नाम लिया जो इंदिरा गांधी का सबसे भरोसेमंद आदमी था। इंदिरा गांधी हत्याकांड की जांच के लिए बने जस्टिस ठक्कर कमीशन के सामने सतवंत सिंह ने जो कहा था उसे भारत की number one magazine India Today ने अपने 31 जुलाई 1986 के अंक में छापा था। इंडिया टुडे की इस रिपोर्ट को तैयार किया था मशहूर पत्रकार शेखर गुप्ता ने, जो उस समय देश के जाने माने खोजी रिपोर्टर थे। शेखर गुप्ता आज भी एक बहुत बड़ा नाम है। उनकी रिपोर्ट के मुताबिक सतवंत सिंह ने कहा था कि इंदिरा गांधी जब आने वाली थी तो बेअंत सिंह ने मुझसे कहा था कि वो पहले फायर करेगा और उसके बाद मुझे फायर करना है। बेअंत सिंह ने मुझे साफ-साफ कहा था कि ध्यान रखना, आर के धवन को गोली नहीं लगना चाहिए, उसने हमारी बहुत मदद की है। तो सुना आपने, अगर इंडिया टुडे और शेखर गुप्ता पर भरोसा किया जाए तो सतवंत के मुताबिक बेअंत सिंह ने उसे कहा था कि इंदिरा गांधी के प्राइवेट सेक्रेटरी आर के धवन को गोली नहीं लगना चाहिए। आपको यहां यह बताना बहुत जरूरी है कि आर के धवन 60 के दशक से इंदिरा गांधी के करीबी थे। वो उस दौर में बेहद ताकतवर माने जाते थे। उनकी इच्छा के बिना प्रधानमंत्री दफ्तर में एक पत्ता भी नहीं हिलता था। बाद में जाकर धवन नरसिम्हा राव सरकार में केंद्रीय मंत्री भी बने। इंदिरा गांधी हत्याकांड की जांच के लिए बने जस्टिस ठक्कर कमीशन ने अपनी रिपोर्ट में आर के धवन पर कई सवाल उठाए थे। रिपोर्ट के 314 पेजों में से 213 पेजों पर आर के धवन का जिक्र था। ठक्कर आयोग को आर के धवन पर सबसे बड़ा शक इस बात पर था क्योंकि धवन ने ही इंदिरा गांधी के आखिरी इंटरव्यू के टाइम को बदला था। उस समय इंडिया टुडे और शेखर गुप्ता के दावे के मुताबिक इंदिरा गांधी ने सुबह साढ़े आठ बजे इंटरव्यू का टाइम तय किया था, लेकिन डायरी में यह टाइम मिटाकर उसके ऊपर पौने नौ बजे यानी नौ बजकर आठ बजकर पैंतालीस मिनट लिख दिया गया। ठक्कर कमीशन ने इंफ्रारेड टेक्नोलॉजी से डायरी की जांच करवाने के बाद यह पुष्टि की है। मुलाकातों की प्रिंटेड लिस्ट में इंटरव्यू के लिए टाइम नौ बजे का लिखा हुआ था। इंटरव्यू लेने वाले पीटर उस्तिनोव ने भी पूछताछ में बताया है कि 31 अक्टूबर की सुबह इंदिरा गांधी के दफ्तर से एक अज्ञात व्यक्ति ने फोन किया और यह कहा कि वो सुबह साढ़े आठ के बजाय नौ बजे प्रधानमंत्री के आवास पहुंचे। ठक्कर कमीशन का यह मानना था कि अगर इंदिरा गांधी का इंटरव्यू जल्द होता और वो सुबह साढ़े आठ बजे ही घर से निकल जाती तो बेअंत सिंह और सतवंत सिंह को एक साथ एक जगह पर आने का मौका नहीं मिलता। दरअसल यहां यह बताना बहुत जरूरी है कि सतवंत सिंह की ड्यूटी उस जगह पर नहीं थी जहां इंदिरा गांधी की हत्या हुई। दरअसल उसने अपने सीनियर के सामने यह बहाना बनाया था कि उसका पेट खराब है और उसे बार-बार टॉयलेट जाना पड़ रहा है, इसलिए उसे ऐसी जगह तैनात कर दिया जाए जहां से टॉयलेट पास है। और इस तरह वो उस जगह तैनात हो गया जहां पहले से ही बेअंत सिंह की ड्यूटी लगी थी, यानी ठीक वो जगह जहां से इंदिरा गांधी गुजरने वाली थी। यहां यह बताना भी जरूरी है कि सतवंत सिंह का ड्यूटी रिकॉर्ड बेहद खराब था। के आर मलकानी की इस किताब पॉलिटिकल मिस्ट्रीज के पेज नंबर 111 के मुताबिक सतवंत सिंह ने प्रधानमंत्री आवास पर एक साल तक ड्यूटी की थी। इस दौरान उसे 35 बार अनुशासन तोड़ने की सजा मिली थी। उसके बॉस इंस्पेक्टर योगेश शर्मा ने 27 जुलाई उन्नीस सौ चौरासी को सतवंत सिंह और दूसरे 12 सुरक्षा कर्मियों को पीएम की सुरक्षा ड्यूटी के लिए अनफिट बताया था, लेकिन फिर भी कोई एक्शन नहीं लिया गया। इतना ही नहीं, सतवंत सिंह इंदिरा गांधी की हत्या करने से ठीक पहले दो महीने की छुट्टी मनाकर लौटा था। इस दौरान वो ज्यादातर पंजाब के गुरदासपुर में रहा था, जो उन दिनों आतंकवाद का गढ़ माना जाता था। लेकिन इसके बाद भी सतवंत से बिना कोई पूछताछ किए उसे फिर से इंदिरा गांधी की सुरक्षा में तैनात कर दिया गया। उधर सतवंत की तरह ही बेअंत सिंह का रिकॉर्ड भी बेहद खराब था। 1981 में दिल्ली पुलिस की नौकरी के दौरान उस पर कई गंभीर आरोप लगे थे। उसके ऊपर विभागीय जांच भी चल रही थी, फिर भी वो देश के प्रधानमंत्री की सुरक्षा में तैनात था। जाहिर है इंदिरा गांधी की सुरक्षा के साथ भयंकर खिलवाड़ किया जा रहा था। बेअंत सिंह की पहुंच का अंदाजा आप इसी बात से लगा सकते हैं कि वो इंदिरा गांधी के पोते Rahul Gandhi के साथ भी अक्सर खेलता था। इंदिरा गांधी की हत्या के समय राहुल गांधी की उम्र महज 14 साल थी। बहुत बाद में जाकर 2013 में राहुल गांधी ने बेअंत सिंह के बारे में सनसनीखेज जानकारी दी थी। उन्होंने राजस्थान के चुरू में एक भाषण में कहा था कि बेअंत सिंह मुझे बैडमिंटन खेलना सिखाता था।
एक बार उसने मुझसे पूछा कि मेरी दादी यानी इंदिरा गांधी कहाँ सोती हैं और तब उनकी सुरक्षा में कौन होता है। एक बार बेअंत सिंह ने मुझसे कहा था कि अगर कोई बम से हमला कर दे तो तुम नीचे जमीन पर लेट जाना। बाद में मुझे पता चला कि बेअंत सिंह और सतवंत सिंह दिवाली के दिन मेरी दादी पर ग्रेनेड से हमला करने वाले थे। दरअसल Rahul Gandhi ने सही कहा था। इंदिरा गांधी की हत्या के सात दिन पहले यानी 24 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी को दिवाली थी और इसी दिन बेअंत और सतवंत दिवाली की आतिशबाजी की आवाज के बीच इंदिरा गांधी पर बमों से हमला करके उनकी हत्या करना चाहते थे। लेकिन उनका इरादा कभी भी गांधी परिवार के बाकी सदस्यों को नुकसान पहुंचाने का नहीं था। तभी तो बेअंत सिंह ने 14 साल के Rahul Gandhi को यह बताया था कि अगर कोई बम से हमला करे तो कैसे नीचे लेट जाना चाहिए और अपनी जान बचाना चाहिए। लेकिन अफसोस, Rahul Gandhi तब इतने छोटे थे कि वो बेअंत सिंह की साजिश को नहीं समझ पाए या नहीं महसूस कर पाए। Rahul Gandhi अगर ये बात उस समय किसी को बता देते तो शायद उनकी दादी इंदिरा गांधी की जान बच सकती थी। खैर, ठक्कर कमीशन के सामने कुछ लोगों ने अपनी गवाही में कहा है कि बेअंत सिंह आर के धवन का बेहद करीबी था, लिहाजा कई सवाल उठाते हुए ठक्कर कमीशन ने आर के धवन को कटघरे में खड़ा किया। ठक्कर कमीशन ने जो सवाल उठाए थे वो कुछ इस तरह थे। Sikh होने के बाद भी बेअंत सिंह को इंदिरा गांधी के बॉडीगार्ड की ड्यूटी से हटाया क्यों नहीं गया? बेअंत सिंह की विधवा बिमल कौर खालसा के मुताबिक बेअंत सिंह आर के धवन का करीबी था। इंदिरा गांधी को जब गोली मारी गई तो आर के धवन उन्हें बचाने के लिए क्यों नहीं आए? ठक्कर आयोग ने आर के धवन पर कई गंभीर आरोप लगाए, लेकिन आर के धवन के पास भी अपने बचाव के जबरदस्त तर्क थे। अपनी सफाई में आर के धवन ने जो तर्क दिए वो उनके पक्ष को बहुत मजबूत बनाते हैं। इंदिरा गांधी का इंटरव्यू का टाइम बदलने से लेकर बेअंत सिंह तक धवन ने हर सवाल का बेहद तार्किक उत्तर दिया। उनका कहना था कि इंदिरा गांधी जब भी दौरे से लौटती थीं तो अगले दिन सुबह के उनके सारे अपॉइंटमेंट देर से कर दिए जाते थे और इसीलिए उन्होंने उनके इस इंटरव्यू का समय बदला था। बेअंत सिंह को ड्यूटी से हटा दिया गया था, लेकिन इंदिरा गांधी के कहने पर ही उसे वापस ड्यूटी पर रखा गया। इंदिरा गांधी नहीं चाहती थी कि Sikh होने की वजह से उनके किसी बॉडीगार्ड को हटाया जाए। इंदिरा गांधी का ब्लड ग्रुप ओ निगेटिव था और यही ब्लड ग्रुप बेअंत सिंह का भी था। इसलिए किसी दुर्घटना के समय अगर इंदिरा गांधी को खून की जरूरत पड़ती है तो वहां उनके ब्लड ग्रुप वाले व्यक्ति का होना जरूरी होता है, इसलिए बेअंत सिंह को इंदिरा गांधी के साथ रखा जाता था। आर के धवन का यह भी कहना था कि अगर वो इस साजिश में शामिल होते तो घटना के वक्त इंदिरा गांधी के इतने करीब क्यों रहते? हो सकता है कि गोलियां उन्हें भी छलनी कर देती।
आर के धवन ने उस वक्त यह भी कहा था कि वो इंदिरा गांधी को अपनी मां के समान मानते थे और उनकी मौत के बाद वो खुद को अनाथ महसूस कर रहे हैं। वो जीवन में कभी भी इंदिरा गांधी को धोखा देने का पाप नहीं कर सकते हैं, ऐसा आर के धवन का कहना था। लेकिन उस दौर में कोई भी आर के धवन की दलीलों को नहीं सुन रहा था। ठक्कर कमीशन की जांच के दौरान ही उन्हें Rajiv Gandhi ने अपने प्रधानमंत्री कार्यालय से हटा दिया। बड़ा सवाल उठता है कि क्या आर के धवन को फंसाने के लिए कोई बड़ी साजिश रची जा रही थी? क्या जो सब उनके खिलाफ मैगजीन और अखबारों में छप रहा था, क्या उसके पीछे किसी ताकतवर शख्स का हाथ था? देश के वरिष्ठ पत्रकार शेखर गुप्ता की रिपोर्टिंग के बारे में तो मैंने आपको बता दिया है कि किस तरह से उन्होंने ठक्कर आयोग की गुप्त रिपोर्ट के आधार पर लेख लिखे थे। लेकिन अब मैं यहां देश के एक और बहुत बड़े पत्रकार Rajat Sharma के बारे में बताना चाहूंगा। ठक्कर कमीशन की रिपोर्ट में जब आर के धवन का नाम सामने आ रहा था, तब वरिष्ठ पत्रकार Rajat Sharma ऑन लुकर मैगजीन के संपादक थे। तब उन्होंने अपनी मैगजीन की एक कवर स्टोरी के जरिए ये दावा किया था कि आर के धवन को फंसाने के लिए अरुण नेहरू ने ठक्कर कमीशन की रिपोर्ट तैयार करवाई है। अरुण नेहरू रिश्ते में Rajiv Gandhi के भाई लगते थे और उनकी सरकार में मंत्री भी थे। उन दिनों सत्ता के गलियारों में अरुण नेहरू की तूती बोलती थी। वरिष्ठ पत्रकार Rajat Sharma ने एक बार अपने ब्लॉग में दावा किया था कि आर के धवन के जीवन में सबसे बड़ी त्रासदी तब हुई जब उन्नीस सौ चौरासी में इंदिरा गांधी की हत्या के मामले में उन्हें शक के घेरे में खड़ा कर दिया गया। उस जमाने में मैं ऑन लुकर पत्रिका में संपादक था। आर के धवन को फंसाने के लिए जिस तरह से ठक्कर कमीशन की रिपोर्ट तैयार की गई थी, उस पूरे खेल का मैंने पर्दाफाश किया था। उस समय आर के धवन ने मुझे कहा था कि जिन लोगों के खिलाफ आप लिख रहे हैं वो बहुत ताकतवर लोग हैं और आपको नुकसान पहुंचा सकते हैं, लेकिन मैंने बिना डरे अरुण नेहरू के इस पूरे गेम को जगजाहिर किया, जो कि Rajiv Gandhi के शासन के दौरान काफी प्रभावशाली थे। हालांकि बाद में ठक्कर कमीशन की रिपोर्ट का बहुत बुरा हश्र हुआ। ये रिपोर्ट कभी पूरी तरह से सार्वजनिक नहीं की गई। पहले तो करीब ढाई साल तक इसे पूरी तरह से दबाकर रखा गया। हालांकि अपनी सरकार के अंतिम दिनों में Rajiv Gandhi ने इस रिपोर्ट के आधे अधूरे हिस्से को संसद में पेश कर दिया, जिस पर उस समय बहुत विवाद हुआ। हालांकि बाद में एक एसआईटी रिपोर्ट के आधार पर आर के धवन पर लगे आरोपों को वापस ले लिया गया और धवन की वापस एंट्री हो गई। Rajiv Gandhi ने उन्हें Congress में शामिल कर लिया और बाद में जाकर वो नरसिम्हा राव सरकार में केंद्रीय मंत्री भी बने। साफ है कि जिस तरह से Rajiv Gandhi ने आर के धवन को बेदाग माना था, उससे पता चलता है कि Rajiv Gandhi को भी ठक्कर कमीशन की रिपोर्ट पर भरोसा नहीं था। ऐसे में सवाल उठता है कि Rajiv Gandhi ने आखिर क्यों इंदिरा गांधी की हत्या की असलियत जानने की कोशिश क्यों नहीं की?
या फिर ऐसा भी हो सकता है कि Rajiv Gandhi को सारी असलियत पता थी, लेकिन वो इसे देश से छुपा रहे थे। Rajiv Gandhi की इस भूमिका पर के आर मलकानी अपनी इस किताब पॉलिटिकल मिस्ट्रीज में कई सवाल उठाते हैं। मलकानी ने इंदिरा गांधी हत्याकांड की एसआईटी जांच करने वाले आईपीएस अधिकारी एस आनंद राम के हवाले से अपनी किताब के पेज नंबर 113 पर लिखा है कि एस आनंद राम ने Rajiv Gandhi से अपनी मुलाकात में नाखुशी जाहिर की। इस पर Rajiv Gandhi ने उनसे बोला कि आप एक किताब क्यों नहीं लिखते हैं जिससे जनता को इस पूरे केस का पूरी सच्चाई पता चल सके। आनंद राम ने जब किताब लिखने का फैसला किया तो उन्हें एसआईटी रिपोर्ट के वो कागज और दस्तावेज नहीं दिए गए जिसे खुद आनंद राम की देखरेख में तैयार किया गया था। आनंद राम ने खुद को अपमानित महसूस किया, लेकिन उन्होंने हिम्मत नहीं हारी। उन्होंने एक किताब लिखी जिसका नाम था assassination of a prime minister. आखिर वो क्या वजह थी कि Rajiv Gandhi ने इंदिरा गांधी हत्याकांड का पूरा सच देश के सामने नहीं आने दिया? इसकी दो वजह हो सकती हैं। पहली तो ये कि शायद Rajiv Gandhi Sikh समाज को नाराज नहीं करना चाहते थे, और दूसरी महत्वपूर्ण वजह यह हो सकती है कि उन पर किसी भारी किस्म का विदेशी दबाव हो। वैसे इस विदेशी दबाव वाली बात में काफी दम नजर आता है। अब मैं जो आपको बताने वाला हूं उसे आप बहुत ध्यान से सुनिए। दरअसल आज की ही तरह उस दौर में भी Khalistan आंदोलन अमेरिका, कनाडा और ब्रिटेन से चलाया जा रहा था। इंदिरा गांधी के हत्यारे बेअंत सिंह ने भी हत्या के एक दिन पहले लंदन और कनाडा में फोन किए थे। यहां गौर करने वाली बात यह है कि इंदिरा गांधी सोवियत संघ की बेहद करीबी मानी जाती थी, लिहाजा उन्हें अमेरिका बिल्कुल भी पसंद नहीं करता था। उस दौर में अफगानिस्तान में मुजाहिदीन सोवियत सेना से लड़ रहे थे, जिन्हें अमेरिका पाकिस्तान के जरिए मदद पहुंचा रहा था। यानी ये वो वक्त था जब अमेरिका और पाकिस्तान की दोस्ती अपने सबसे अच्छे दौर में थी और ये दोनों ही देश मिलकर पंजाब में Khalistan को हवा दे रहे थे। अमेरिकी खुफिया एजेंसी सीआईए के रिश्ते खालिस्तानी आतंकवादियों से हैं, ऐसी खबरें भी थीं। खुद इंदिरा गांधी को भी इस बात का एहसास था। यही वजह है कि उन्होंने अपनी मौत से कुछ दिन, आ, कुछ दिन पहले या कुछ महीने पहले दिल्ली में एक भाषण में बिना नाम लिए कहा था कि अमेरिका भारत सरकार को अस्थिर करने के लिए कोई चाल चल सकता है। यही वजह है कि इंदिरा गांधी की हत्या के तत्काल बाद सोवियत संघ और अमेरिका के बीच मीडिया वॉर छिड़ गया था। सोवियत संघ पूरी दुनिया में ये आरोप लगा रहा था कि इंदिरा गांधी की हत्या के पीछे अमेरिका और उसकी खुफिया एजेंसी सीआईए का हाथ है। इस वीडियो को बनाने से पहले मैंने खुद उस रिपोर्ट का अध्ययन किया है जो दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी में अमेरिका की संसद को सौंपी गई थी। ये रिपोर्ट ऑनलाइन पड़ी हुई है, आप भी इसे देख सकते हैं। इस रिपोर्ट में इंदिरा गांधी की हत्या के बाद हुई मीडिया कवरेज का अध्ययन है, जिसमें सोवियत संघ की मीडिया भी शामिल है। और इसी रिपोर्ट के हवाले से मैं आपको बता रहा हूं कि इंदिरा गांधी की हत्या को लेकर अमेरिका और सोवियत संघ में इतना तनाव हो गया था कि अमेरिकी विदेश मंत्रालय को अपनी तरफ से सफाई तक देनी पड़ी थी। कितनी हैरानी की बात है कि एक तरफ तो हमारे देश की सरकार इंदिरा गांधी हत्याकांड पर चुप थी और वहीं दूसरी तरफ सोवियत संघ इस मुद्दे पर अमेरिका से सीधे मोर्चा ले रहा था। खैर, इसके बाद तेजी से हालात बदले। इंदिरा गांधी की हत्या के महज 32 दिन बाद भोपाल में गैस कांड हुआ, जिसमें हजारों लोग मारे गए। उस वक्त भी अमेरिकी सरकार के दबाव में Rajiv Gandhi ने यूनियन कार्बाइड के सीईओ वॉरेन एंडरसन को रिहा कर दिया। अगले साल यानी 1985 में Rajiv Gandhi ने अमेरिका का दौरा किया और उसके साथ ही भारत और अमेरिका के रिश्तों की एक नई शुरुआत हुई। लेकिन फिर भी देश को आज तक यह जवाब नहीं मिला है कि क्या इंदिरा गांधी की हत्या की साजिश में कोई विदेशी शक्ति शामिल थी या नहीं। फिलहाल Khari Baat Prakhar Ke Sath में इतना ही। आप चाहें तो मुझसे जुड़ने के लिए मेरे Facebook पेज प्रखर श्री 78 को लाइक कर सकते हैं और अगर Twitter पर आप मुझसे जुड़ना चाहते हैं तो मेरा Twitter हैंडल है प्रखर श्री 78। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें, शेयर करें और Capital TV को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।